मैं बदाने वाती हूँ कि अपने पिंपल्स जिसके वज़े से टीनेजर्स बहुत परिशान होते हैं जिनकी है उनको पिंपल्स का बहुत तकलिफ होती है तो वो कैसे क्विकली हम उससे चुट कर आपाए मुहासे होने का मुख्य कारण होता है आपकी अगर स्कीन ओईली हो जिवान हो हो उसके वज़े से आपको पिंपल्स हो जाते है वो चहरे पे होते है पीट पे आते है गरदन पे आते है अगर आपके बालों में डैंडर्फ होतो तो उसे वो जो अधिक तेल स्रावने वाली ग्रंतिया होती है उसको हमें उसके उपर अगर हम काम करें तो मुहासो की तकलिफ ना की अभी पर इन फ्यूचर भी कम हो सकती है और उसके वज़े से भी डार्क स्पॉट हो जाते है तो मैं कुछ होम रेमेडिस बताऊंगी जिस से आपके मुहा से तुरन निकल जाएंगे मुहा से मुहा से निकालने के लिए आपको बस पहले एकी करना है लसुन से पिंपल के दाक मिटाने का घरेल उपाई यह है कि लसुन में जो एंटी फंगल गुन होता है जिसके वज़े से आपके मुहा से दूर होने के साथ ही साथ जो मार्क से वो एकने के वो निकल जाते है तो आपको बस 10 से 15 मिनिट तक उसको मुहासब के उपर लगा के रखना है तो रुई से लगाना है वो लसुन को तो आप पिंपल से चुटकरा पा सकते हो उसके साथी साथ वो पिंपल का जो मार्क रहने वाला है वो भी निकल तो olive oil आपको चेहरे पे लगा देना है और लगा के थोड़े दिर रख देना है जिसके वज़े से आप मसाज कर सकते हैं उसके साथ से उसके वज़े से भी आपके pimples कम हो जाएंगे और उसके होने वाले जो दागे वो भी दूर हो जाएंगे और सबसे effective उपाय है दालचिनी और शहद का ये दोनों मिला के इसकी जो powder होती वो दोनों मिला के आपको pimple के उपर लगानी है ये बहुत प्रभावकारी है ना कि pimple मिटानी के लिए उसके साथ ही दाग को भी ये लंबे समय तक चेहरे की कुपसूरती बनाई रख देता है दा देना है उसके साथ ही साथ घरेलू उपाय में और एक बताने वाली हूँ वो है बेकिंग सोडा बेकिंग सोडा आपके pimples का आस निकालता है और आपके skin बहुत lightning करता है तो बेकिंग सोडा इस्तेमाल करने से भी आपके मुहासे की निशान तुरंद निकल जा सकते है कील मु जड़ से मिटा देता है साथी साथ उसके दागों को भी निकाल देता है तो यह थे कुछ पिंपल्स के लिए होम रेमेडी आप जरूर करके देखिया आप तुरंद पिंपल्स से और उसके दाग से चुटकारा पाएंगे और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आये तो चा पिंपल्स के लिए आपको तो यह की अजेए है तो यह का बें हाजा एंड़ को देखिया आपको देखिया आपको देखिया देखिया अर्म-देघा